कि दोस्तों नमस्कार कैसे आप सभी दोस्तों आपको हम जो है करेंट औरफेस की हमारी सुरी चल रही है MP्ण तुब नहीं करने की कोशेष करते लेकिन इभी आपको यसमें तीन से चार दिनका का करेंट पस्क्रण करते हैं तो चलिए और उनको सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों देगिए मद्वेद्व रिदेष हाइड कोट में नय चीप जेस्टिस का जो है यहां पर आ गए हैं इनका नाम क्या है आरवी मलीमत ठीक है आरबी मलिमत साब है, यह हिमाचल प्रिदेश के Chief Justice थे, अब मद्य प्रिदेश में आ गये हैं, और मद्य प्रिदेश के Chief Justice थे, दोस्तों है कहाँ चल गए हैं, उनको हिमाचल प्रिदेश का मुक्ह ने आधिस बना दिया गया है, तो इस चीछ को याद रखें, कुछ हम यहाँ पर फैक्ट देख लेते हैं, देिके मत्रेप्रेजिस का जो हाइप soldier है इसका मुख भवन कहां पर है? जवलपूर में है कहां पर है दोस्तों? जवलपूर में है इसका मुख भवन है, इसकी स्थापना 1956 में की गई ओर जो भवन है इसका निर्माण गोकुल दास ने करवाया था, किस ने करवाया था, गोकुल दास ने इसका निर्माण करवाया था, लेकिन बास्तुकार कौन थे, ठीक है, बास्तुकार कई बार एक्जाम में आप से पूछा गया है, तो बास्तुकार इर्विन साहब थे, ठीक है, कौन थे, ह मद्यप्रदेश में दो खंड़ पीट हैं कितनी है मद्यप्रदेश हाई कोट की दो खंड़ पीट हैं एक इंदौर में है कहां पर है एक इंदौर में है और दूसरी ग्वालियर में है इनकी इस्थापना जो है 1968 कब की गई थी 1968 69 में इनकी इस्थापना की गई थी मद्यप्र मर्द्य प्रिदेश की पहली महिला जज रही है दोस्तो इतना आपसे यहाँ पर जो है हमने डिसकस कर लिये हैं जीगे के प्रशने आगे हम बढ़ते हैं आप देखें अमिस्ताय जी अमिस्ताय जी 18 सिक्तंबर को कब 18 सिक्तंबर को जबलपूर आए हुए थे और इन्होंने बलिदान दिबस के एक कारकरम में भाग लिया आपसे एक्जाम में कोश्चन पूच लिया जाये तो इसका आप जो है आंसर करें और उज्ज्वला 2.0 ठीक है इसका सुभारम इन्होंन वं किया है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं हम अगला प्रस्न देखते हैं देखिए मध्य प्रिदेश सरकार ने एक जिस तरह से आधि बास़ी पिछल्डा बर्ग आयक बोला आप देखें अंशुची जनल्जाती आयोग है पिछल्डा बर्ग आयोग इसी तरह से मद्ने प्रिदेश ने समान बर्क के लिए राज समान निर्धन जो है बरकल्याण आयोग का नाम अब जो है परिवर्तित कर दिया और नया नाम क्या कर दिया गया है मध्य प्रदेश राज जो है समान बर्ग कल्याण आयोग इसका नाम कर दिया गया है बहुत जादा महात्पूर्ण प्रश्ण है इसका नाम आप देखें मध्य प्रदेश राज समान बर्ग कल लियान आयोगव इसका नाम जो है परिवर्तित करके कर दिया गया है मध्यप्रदेश सरकार के दौरा आगे हम बढ़ते हैं देखें टीका करण अभियान मध्यप्रदेश में चलाया जा रहा है तो टीका करण 17 शिप्तेमबर को जिस दिन नरेंद्र सिप्तेमबर को ठीके मतलब तीसरा जो महा अभियान रहा है 17 सिप्तेमबर को रहा है दूसरा जो महा अभियान 25 अगस्त को था और पहला जो महा अगया नरेंद्र मोधी की जी के दौरा इनके आउहान पे 21 जून को पहला महा अभियान चलाया गया था 12 सरकार और मद्रे पृत्रेस सरकार इसको इस अभियान में पहला सब्सक्राइब मुझे आप कमेंट्स करके बताइए इस दिन पहला अभियान चलाया दूसरा जो है 25 अगस्त को कब चलाया 25 अगस्त को तीसरा नरेंद्र मोधी जी के जन दिवस पर 17 सिट्टेंबर को हमने महा अभियान चलाये है तो कोरोना काल में टीका करण जब से चल रहा है तो तीन महा अ ठीक है मादबेंद्र पिताब शर्मा इन्होंने नेशनल चेस चेंपियंशिप में इन्होंने क्या किया है अंडर 18 बर्ग में खिताब जीता है किसने जीता है अंडर 18 बर्ग में चेस चेंपियंशिप सक्तरंज में इन्होंने किताब जीता है दोस्तों यह भोपाल सहर के र गाएं मार्गवेंद्र सर्ट प्रताप शर्मा या जो है चैस खिलाडी है सत्रन जी खिलाडी है दोस्तों चलिए आगे बड़ते हैं उम्मीद करता हूं आपको पशंद आ रहे हो तो पशंद आ बनाया जाएगा क्या बनाया जाएगा नेशनल कामदेनू ब्रीडिंग सेंटर बनाया जाएगा भारत सरकार ने दो ब्रीडिंग सेंटर बनाने की बात कही है तो पहला एक सेंटर जो है मद्ध्रिदेश में बनेगा और दूसरा आंद्रिदेश में बनेगा मद्ध्रिदेश म निल्लोर में बनाया जाएगा एक बात और अभी हमारी सीरीज चल रही है पटवारी एक्जाम के लिए जो जो 2021-22 में पटवारी एक्जाम जो मत्यप्रतिर सरकार लेने वाली है जिसमें लगवग 5,000 विकेंसी आने वाली है तो इसके लिए हमने एक सीरीज इस्टार्ट की है जो कि previous year 2017 में जो पटवारी एक्जाम हुआ था उसके questions लेकर आ रहे हम तो उसमें मैं आपको क्या पढ़ा रहा हूँ ग्रामिर अर्थवस्ता और पंचायती राज के previous year के हम question solve कर रहे हैं जिसमें आप से आप देखेंगे कि जो पसू जनगरना है यहां से हर एक जो सिप्ट के लिए जनगरना होती है लिए यही घरना होती है तो कौन से करम की थी वी पसू गरना 2000 के लिए थी में की 19 के एकोर्डिंग सबसे जादा जाबुआ में और सबसे कम जो है होसंगाबाद जिले में दोस्तों तो आप इनको याद रखें नैशनल कामदहनू ब्रीडिंग सेंटर होसंगाबाद के कीरतपूर में जो की इटारसी जो तहसिल में पढ़ती है आगे हम बढ़ते हैं अगला प्रशन देखें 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 बहुत जड़ा महाचपूर्ण प्रशन है अभी तो यह करेंट अफेर से लेकिन आगे चलकर दीरे से क्या बन जाएगा जीके का प्रशन बन जाएगा और आपको कई बार या प्रशन परिसान करेंगा जिसने नहीं पढ़ा है तो आप चाहिए फराज खान यह घुर्ण सावारी के खिलाड़ी है जिनको बर्श 2019 का नाम क्या है फराज खान याद रखें कि हराज खान ठीक है इनको डोहजार उननिस का बिक्रम जो है पुरुसकार मद्धि परेदेर्श सरकार ने दिया है, इनको Бिक्रम पुरुसकार दिया है, इसी तरह से अक्षत जयोसि यह भी गुण सबारी के अच्छे प्लेयर हैं। तो इनको मद्द्रडेश सरकार ने एक लब पुरुष कार दिया है, 2019 का। मैं आपसे पूछ लूँ कि मद्य प्रदेश घुरसावारी एकेडमी मद्य प्रदेश घुरसावारी अकादमी कहां पर इस्तित है तो इसका आंसर क्या रहेगा मैं इसका जो आंसर रहेगा भोपाल रहेगा क्या रहेगा दोस्तों भोपाल में मद्य प्रदेश घुरसावारी अकादमी इस्तीद है चलिए आगे बलते हैं हम अगला प्रश्ण देख लेते हैं देखिए मद्य प्रदेश सरकार ने एक अच्छा कदम उठाया है और जो अभी नितिन गटकरी इंदोर आई हुए थे और सिरास्टिंग चोहान के बीच में अब यहाँ पर कुछ बाते निकल कर सामने आई हैं जिसमें आप देखें देखिए राश्टी राजमार्ग परियोजना का इन प्रद्य प्रदेश का आपने NH44 नाम सुना होगा पिछले बार यहाँ से MPPSC ने प्रश्ण भी पूछा था तो परिवहन से संबंदित हर बार MPPSC एक प्रश्ण पूछता है तो हो सकता है आने वाले एक्जाम में आपको यही प्रश्ण देखने को मिले तो NH44 के बारे में आ यहां से देखिए इसी से जो है दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस बे गुजरने वाली है तो देखिए नागपुर जब महराष्ट की बॉडर लगती है सीवनी से तो कुरैखवासा नामकिस्तान है यहां से एक जो है रूट बनाया जा रहा है वहाँ पर से क्या है NH44 में ही कौ आगे बढ़ते हैं हम अगला प्रस्ण देखते हैं आप देखें यह हैं क्या है पूजा जाट हमने इसके बारे में एक मैंने सौट वीडियो भी बनाया था पूजा जाट है यह ओसलो में बर्ड सीनियर कुस्ती चैंपियंशिप में भारत का प्रत्निधित्य करेंगी यह प्रदेश की पहली रेसलर हैं इससे पहले यह दो यह एतलेटिक्स खिलाडी भी रह चुकी है लेकिन इनकी कद काठी थोड़ी कम है इस बज़े से इसमें को सफलता नहीं मिल पाई तो इन्होंने दूसरे गेम में अपना प्रयास किया ठीक है दूसरे गेम में गई तो अब तो यह क्या है रेसलर हैं किस्ति खिलाडी है और यह देवाज जिले की खाते गाओं कहां से देवाज जिलेके खाते गाओं यहां से है संबन्नित तो आप याद रख लें पूजा जाट कौन है या कुस्ती खिलाडी है ओसलो में जो वर्ड सीनियर कुस्ती चेंपियनसीफ होने वाली इसमें भारत का प्रतिनीधित करेंगी और मद्ध्य प्रदेश की पहली रेसलर है चलिए आगे बढ़ते हैं हम अगले देखें आप देख तो कई सालों के बाद में भारती होकी टीम ने टोकियो ओलंपिक में कोई पदक दिलाया है तो उसमें यह खिलाडी रहे ठीक है उस बिजेता टीम के यह सदश्च रहे हैं क्या रहे हैं यह मिड़ फिल्डर एक बाद याद रखें कई बाद एकजाम में पूस्ता है इनका का है क्या करते हैं होकी में तो यह होकी में क्या है मिड़ फिल्डर हैं दोस्तों इनको क्या किया गया गया है राइजिंग इस्टार आप एरसे सम्मानित इनको किया गया है हुसंगाबाद क्या है रहने वाले हैं आगे हम बढ़ते हैं देखे इस आप डूइंग बिजनिस ठी है तो अच्छा प्रदर सनिहां पर मत्य प्रदेश ने किया है देखिए इसमें क्या होता है बिजनिस की करने के लिए सुवदाएं सरकार तरह जो दी जाती है ठीक है चाहे सिंगल विंडू किलिए रेंस हो किसी को दी बिजनिस करना है ज्यादा भटकने की जरूरत नहीं है प प्षेतर में अच्छा काम किया है और सात्वे इस्तान पर हम देश में आ गए है चलिए आगे बढ़ते हैं आप देखेंगे अखिल भारती बाग आंकलन 2022 की तयारी सुरू हो गई है बागों की गड़ना के लिए जो पुरे भारत के इस्तर पर भारत में कितने बाग है इनक माई में कंप्लीट कर लिए जाएगी तीन माई में देख रहे हैं कि पूरे प्रदेश में डेंगु के बहुत केस आ रहे हैं एक हमारे दोस्त भी है इनको भी डेंगु अभी दो-तीन दिन पहले हो गया है तो आप भी शतर के रहें ठीक है आसपास कहीं अदी पानी भारा हो तो उसको आप खाली करें ठीक ओल आउट लगाके रखें जो भी सुब्दा है अभी बचें क्योंकि बहुत खतरनात होता है और बेड भी इसमें हॉस्पिटल में नहीं मिल पा रहे हैं तो इससे आप बचें मद्धिप्रजिश सरकार ने डेंगू से जंग जंता के संग अभि देखने की ज़रूरत नहीं है जो है क्या है इसमें रूप टॉप सॉलर एनरजी में बिजली उत्पादन करने में देज के टॉप फाइब से सहरों में सिटी में भोपाल का नाम भी है यह है राता पानी जो है बन्न जीव अभ्यरण यह अभ्यरण ने क्या किया है इसका अपना लोगों होगा देश का पहला ऐसा अभ्यरण है बहुत ज़्यादा मास्पूर्ण हो जाता है आप इसमें इस्टार लगा लीजिए यह जीके का प्रस्ण भी आज से आपको तीन-चार साल के बाद में भी है प्रस्ण आपसे पूछा जाएगा इसलिए आप इसको एकमात्र ऐसा अभ्यरण है जिसमें रातापानी सामिल है ठीक है तो टाइगर रिजर में एकमात अभ्यरण यह सामिल है मध्य प्रदेश का सबसे छोटा बनेजी अभ्यरण आपसे पूछ लिया जाए तो इसका आंसर आप क्या देंगे मुझे कमेंट्स बॉक्स में जरूर आगे हम बढ़ते हैं आप देखें आपर अटल विहारी विश्विद्याले यह भौपाल में इस्तित है यहां पर अटल पीट की स्थापना की गई है ठीक है यहां पर क्या की जाएगी अटल विहारी विश्विद्याले यहां पर अटल पीट की स्थापना की जाएगी यह जो है दो हजार बारा में कब दो हजार बारा में इसको स्थापित किया गया था और एक मांत्र ऐसा विष्च विद्याला है जहां पर इंजीनरिंग हिंदी माध्यम से होती है तो दोस्तों आज के लिए हम इतने ही करते हैं मिलते हैं आपसे नेक्ट वीडियो में आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें सेयर करें कमेंट्स करके बताएं कैसा लगा जै हिंद जै भारत